लंबा है इसके बाद ये छोटी उससे बड़ी आती है तीनों मिल जाएंगे जो ये दिखा रहे हैं कितना प्राइज है ये अठारा रूपै का है गोल फर्मा है एक इससे बड़ा फर्मा होगा अच्छा दूसरा भी फर्मा यहीं मौझूद है उस्ताद अब्दुलसमत की पत आना है वो सब पतंग डिमांडेट पतंग है और नीचे कुछ लिखा है क्या है भारत कि शान रंगा बनावा है खुब्सूरत और ये अर्श रजा और क्या प्राइज है बताईए ब्लॉग बहुत बड़ा हो जाएगा तो इसलिए हम खोलेंगे नहीं और कलर ये जो क्या ड आर्टिकल दिखाए थे मैंने सब खोल के दिखाए थे आप कोशिच करूँगा उनिस सो रुपए ठीक है जो आपके हिसाब से उनिस सो में अच्छे आर्टिकल हो वो दिखा दीजी हमको लखनव का डॉन नंबर वन आता था है ये लखनव के डॉन आ गए है तो लखनव में पतंग बाजी करने हैं तो हमें लगता है यही डोर लड़ानी चाहिए लखनव का डॉन नंबर वन कितने का आर्टिकल है वही आर्टिकल दिखाएगा जो ज़्यादा सेल हो आपके पास उसके बाद एक फिरा आर्टिकल आ गया सलीम बेग नंबर वन काफी बार हम दिखाते रहते हैं जोर के बारे में मेकर इसके काफी मेनत करते रहते हैं प्राइस बता चलना चाहिए है 19.00 रुपए प्राइस है और सलीम बेग नंबर वन का मांजा है इसमें दो ब्लॉक शैद आते हैं इनके परेरी लाइगर तो औरिजिनल डॉर चाहिए हो प्राइस सही हो तो सही शॉप का चैन करना सबसे जरूरी है क्योंकि जब आप 1902.00 रुपए खर्च कर रहे हैं तो 1900 की डॉर आपके पास पहुँचे हमारा उद्देश यही है पठान फोटो आप देख लिए एक बार इदर नाम दिखा दिये यह मुन्ना भाई का ही है आर्टिकल पठान के नाम से 2000 रुपए यह 2000 रुपए बहुत बड़ी आए अलग-अलग जगाओं पे अलग-अलग प्राइस मिलते फिलाल आपको टिंकू काइट सेंटर पर प्राइस बहुत रिजनेबिल है यह किंग नमबर वन किंग नमबर वन काशिफ रजा किंग नमबर वन एक अजीम भाई की भी आतिश है यह काशिफ रजा की डोर है कितने की डोर है यह 2000 रुपए की दस बारा बंडल से जादा दिखा चुके हैं हमें लग रहा है और जादा दिखा चुके हैं आप लेकिन अभी तक प्राइस 2000 पे ही रुकावा है यही सबसे अच्छा ही रहा है अभी तीरे दीरे आके बढ़ेगा हाहाहा हम यही चाते रहेंगे कि अच्छे किलाड़ी हमेचा कम प्राइस की डोरे ही दिखाते हैं बाकी सब कुछ मिलेगा आपको हसीन भाई लल्ला भाई का नंबर वन शिकारी नंबर वन रखावा है और बशीर बेक का हेंटर मिलेगा निसार खान रिद्वान खान का शूर भी नंबर वन लगाए जितने टॉप लॉक है लेकिन हमारा उद्देश टॉप लॉक दिखाना होता ही नहीं है कम प्राइस से शौक करिए जी आप देखिए मैं इसके आगे आप रख दिये और ये बहुत सारे माजे अभी मैंने दिखा दिये पतंगे बहुत सारी रखी है तो मैं ब्लॉक बहुत बढ़ानी करूँगा कोशिश करूँगा कि दुबारा कुछ दिनों पर वापस अबडेट देदू कुछ नया स्टॉक आया होगा जो माजे बच गए होगे वो मैं आपको अगले ब्लॉक में दिखाऊंगा और टिंकु भाई के हाथ में पहली पतंग जो है फिलाल बिल्कुल पढ़िया फर्मा और साफ पतंग लग रही है जिससे शुरुआत कर रहे हैं टिंकु भाई क्लीन पतंग जैसा मॉस्चर चला है उसके जाब से पतंग में बिल्कुल मॉस्चर नहीं दिखाई दे रहा है लेकिन थोड़ा बहुत पतंगों में समय आ रहा है मॉस्चर चोंकि नमी इतनी जादा है और जी तो टिंकु भाई किसकी पतंग है ये बताईए पतंग उससे फर्मा बढ़ा है और कितने की है पतंग तो आपके पास अद्धी की शुरुआत जो है यहीं से है शुरुआत है अच्छा ऐसा क्यों अब जब्जशने दस ग्यारा रुपए वाली नहीं रख रहे हैं पतंग इसे चतों वाली अद्धी लड़ाने बर की अच्छी पतंग है जैसे इनसान होता ना दस ग्यारा वाली नहीं मिलती है बहुत से लोग मेरे पास आते हैं लेकिन वो ऐसी पतंग नहीं होती है फिर इनसान बाद में हमसे एक आएगा कि भाई दस ग्यारा रुपए वाली नहीं मिलेगा थे और इसी लिए नीचे दस ग्यारा वाली नहीं रख रहे हैं आप चलिए बहुत अच्छी पतंग है बजनु भाई के भाई है राजा बाबू के नाम से 14 रुपए में मिलता रहेगा जो भी पतंग दिखा रहे है अच्छा नीला भी मिल सकता है काला भी मिल सकता है और कोई अगर कोई डिजाइन भी चाहेंगे तो आप लोग टिंकु भाई को कॉल करियेगा स्क्रीन पर नंबर आएगा कहां पर शौप है टिंकु भाई आपकी ये अईया गंच को अराय के आगे पब्लिक लॉन्डरी पड़ती है उसी के अंदर राम जी दास एडवोकेट के बगले में राम जी दास एडवोकेट का जो बंगला है वो आप लोग सब जानते है राजा बजार में है मुर्तुजा हुसाइन रोड पर आईया गंच के पास है राजा बजार से जब आते हैं तो बीच में पड़ता है मैं उधरी से आता हूं इसलिए मैंने राजा बजार का नाम ले दिया और राजा बजार से भी आएंगे आप लोग तो सीधे आजाएंगे टिंकू का इट सेंटर पर आईया गंच की तरफ जाने वाली रोड पर रहेंगे चलिए अगली पतंग हम लोग देखें ये किसकी पतंग है एक पर इधर करके दिखाईएगा कमानी आप देखिए बहुत ही बढ़िया खुबसूरत कमानी बनाई गई है वैसे बढ़िया पतंग लग रही है अच्छा फर्मा है थोड़ा सा लंबा फर्मा है टिंकू भीया अपनाइज बताईए लखनव की पतंग लखनव के मेकर है पंदरा रुपई की अद्धी है औ लेनी होगे तो हम चोदाई वाली लेंगे सबसे राधा बिक्ति है इधर सबसे बता रहे हैं जी सबसे राधा पतंग लिए बिल्कुल सही कहा रहा है मैं इसलिए कहता हूं कि खिलाडियों के लिए सब बहुत महिंगा एफ़ॉर्ड नहीं करते हैं तो कोशिश होनी चाहिए कि कम प्राइज में माझें और कम प्राइज में पतंगें फिलाल एफम मुरादाबाद क्लीन पतंगे हैं जितना आपके पास स्टॉक दिख रहा है बहुत बढ़िया क्लीन है हलका सा जिस दिन धूप निकलेगी ना पतंग में चमक ऐसी आ जाएगी कि मज़ा आ जाएगा य आप लोग जहां से भी हो बात कर लिएगा स्क्रीन पर नंबर आएगा टिंकू भाई का जैसे होगा मैनेज किया जाएगा ट्रांसपोर्ट के जरीए कोरियर के जरीए लेकिन पतंग पहुंचाई जाएगी बढ़िया खुबसूरत पतंग है बढ़िया मेकर है और जी अच्छा एक चीज और बताएगे टिंकू भाई आप खिला ली है आप भी पतंग अब तो आप अपनी शौप से ही लेते होंगे नहीं खरीते होंगे दूसरी शौप से लेकिन जैसे डुब्लिकेट पतंग हो कैस बहुत सारे मेकर की लोकल चल ली है अपने कई वलोग में बता रहा हूं कि आप लोग इससे बचिये तो इसलिए एक अच्छी शौप करिए जहां पर बहुत अच्छी बात है इसलिए मैं कहता हूं कि अगर ओरिजनल चाहिए तो शौप हमेशा ध्यान रखिए टिंकू भाई के पास अच्छा स्टॉक है इसलिए आप लोग जुड़िएगा एक दो रुपए कोई महंगी कहके ओरिजनल बता के डुब्लिकेट देगा पतन तो सथी का मतलब डुब्लिकेट नहीं है और महंगी का मतलब ओरिजिनल नहीं है शौप साही चुनिए जहाँ आपको रीड साही मिलेगा नह महंगी मिले नक शीमीले जो प्राइज है वही होना चाहिए प्राइज जो बता भी रहे वीडियो पर वही प्राइज मिला गई ने की बढ़ते है जो 15 रुप है तो 15 रुप है आपने हमाई बनकी बात कह दी बहुत सारे लोग कह देते हैं वीडियो के लिए बता दिया उसके बाद जब पहुंचे तो प्राइज अलग है यह तबरेज व पारा बंकी में बनकी बदागी है तो मोहर नहीं दीख रही हमको थोड़े अची लगी हमको महर नहीं दिखाई दे रही थी हलकी बहुत लगा दिये है इनोंने महर लेकिन ठड़े की नीचे लगा इस अब यह यह लगती है आर्भी भाई या निरज बाई इक इतने की लवर हैं और आरबी के जो फैन्स होंगे अगर आप लोग हमको कमेंट करते हैं आरबी की पतंग चाहिए हो तो टिंकू का इट सेंटर मैं बता रहा हूं हमको नव कॉल करिए गए टिंकू भाई को करिएगा जी इसक्रीन पे नंबर डाल दूंगा टिंकू भाई का आरबी की पतंग 15 रुपय की मिल जाएगी छोटे फरमे की और हमें लग रहा है और आरबी की पतंगे सारे फरमे मिल जाएंगे आपके पास आते रहेंगे इनhi का ही इस पे इन्होंने इस टैंप ऐसा लगाया है जो नहीं यहां लगाया किया काले पर ऐसा मोहर लगा दिए जो नहीं तिकरी बड़ा फर्मा कितने का मिलेगा एक रुपए का फर्क है राइस बहुत अच्छा है आरबी की पतंगे काफी और जगाओं पर काफी महंगी भी मिल रही है आप लोग लेते हैं तो आप लोगों को पता रहेगा जी चल यह बहुत बढ़ी है पंद्रा सोला जादा बड़ा नहीं करूँगा छोटा ब्लॉक रखूँगा ताकि आप लोग आसानी से जो है नाजिम काइट मेकर वो रादाबाद के हैं जी वो राजिम नहीं है यह चे नाजिम है महाँ पे है यह बढ़ी आपने बात कह दिये चे नाजिम है उन में से एक है नाजिम अब क पतंग सब की अच्छी होती है जितने भी नाजिम हम देख रहे हैं नाजिम के नाम से जो पतंग आती है वो पतंग में सब में क्वालिटी होती है देखे बहुत ही बड़िया पतंग है बिल्कुल साफ अधी है तस्वीर की तरह है कितना प्राइज है प्राइज भी नहीं ब हैं बहुत सारे फर में हैं और खाली मुरादाबाद लखनाओं नहीं आपको और भी बाहर की पतंगे होंगी वह भी आपको दिखाई जाएंगी जीदनी पतंगे आप दिखा रहे हैं, सब हमको ये तो पता चला है, सब खिलाली होगे जाब से पतंगे, क्योंकि फिनिशिंग पतंग होगी अलग है, डिफरेंट फिनिशिंग के साथ, कमानी देखे, क्या बढ़िया कमानी में काम किया गया है, लगनाउ के मेकर है, अच्छा ओके बजनु भाई, ये स्टैंप लगावा है बजनु भाई का, तो बजनु भाई की पतंग के लिए हम पहले ही बता दें, आपके पाद मिलेगी, हमेशा मिलेगी, जो बजनु भाई की पतंगे चाहते हों, कई बार हमने सुनने में आ रहा है कि बजनु भाई की पतंग नह ने फिलाल नहीं उड़ाई है टिंकू बाई ने उड़ाई होगी शायद बहुत चाल है बहुत चाल है कितने की मिलेगी 16 रुपए में मिल जाएगी चलिए बहुत अच्छा अगर वीडियो पसंद आए तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करना वीडियो को लाइक और शेयर करना मत बूलिएगा नीचे लाइक का बटन है उसको दबा दीजिए और रोड की शॉप में सबसे बड़ी दिक्कत यही होती है कि जब रोड सटी होती है तो धूल बहुत आत हैं इनके बारे में जी एक लंबा है इसके बाद यह छोटी उससे बड़ी आती है तीनों मिल जाएंगे जो यह दिखा रहे हैं कितना प्राइज है यह अठारा रुपै का है गोल फर्मा है एक इससे बड़ा फर्मा होगा अच्छा दूसरा भी फर्मा यहीं मौजूद है उ बहुत बढ़िया पतंग के बारे में कुछ नहीं बताना है वो सब पतंग डिमांडेट पतंग है जी अब हम लोग जो है अब्दुल समत के लंबे और गोल फर्मे पे थे और एक बड़ा फर्मा आता है अब्दुल समत का वह 20 रुपए में मिल जाएगा यह दोनों 18 रुप पर्मा है अब ले लंबी और गोल जी ऐसे तो इनके तीन थे एक से चोटी इसके वाए एक लंबी आता है तीनों मिल जाएंगे फिलाल यह फर्मा एक बार दिखाई यह बहुत अच्छा है इधर करके दिखाईए वढ़िया गोल फर्मा आये रेंच की पतंग है प्राइज आपको बार-बार बता रहा हूँ कि आप लोग प्राइस चेक कर सकते हैं तब आपको मज़ा आने वाला है जी चलिए हम लोग और आके बलेंगे जल्दी बहुत सारे मेकर बचे हैं और 30-35 मेकर से जादा की पतंगे मिलेंगी आपको अभी मैं सब एक वीडियो में नहीं दिख आए इनोंने क्योंकि हमें लग रहा पतंग बहुत अच्छी होगी चाल अच्छी होगी लेकिन आप लोग जब लडाएंगे तो प्लीज अगर कोई ले जाता है तो कमेंट बॉक्स में आईएगा प्राइस बताइए 19 रुपए चलिए बिलकुल बहुत बढ़िया और ये है इसके बाद आगा साजी दुर्फ चुन्नू जी सर क्या प्राइस है 19 रुपए अब हम जल्दी जल्दी दिखाते रहेंगे ये लोग सब जानते साजी दुर्फ चुन्नू को और एक बार देखिए फिर बढ़िया फर्मा आगया इस तरह के फर्मे जो है आप चाहे चोटा पेच लडाईए बड़ा पेच लडाईए मुक्तार भाई मुरादबाद पढ़िया क्लीन बिल्कुल पतंग सत्तरा रुपए बाढ़िया फर्मा प्राइस बहुत अच्छा सत्तरा रुपए और एक और खुबसूरत पतंग दिख रही है हमको ये फिलाल ये किसकी पतंग है हैदर हैदर भाई है पतंग बहुत अच्छी है बिल्कुल क्लीन पतंग ये भी बहुत भी बढ़िया क्या प्राइब 19 रुपए 19 रुपए में हैदर भाई की पतंग मिल जाएगी और ऐसे फुमा का शेर बना रहता है अच्छा अभी सिलसला खतम नहीं हो रहा है आप यह द पतंग है यह सब लोग खिलाली लडाते हैं सबको पता है जी आगे हम लोग और जो पतंग रखी है तो बच्ची भी दिखा दिये हमको और देखिए आप भॐ खतम करने जा रहा हूं क्योंकि बहुत सारे मेकर अगर मैं दिखा ता रहूंग तो ब्लयाग बंद रही होगा न नवाब साबरी के साथ खतम कर दूँगा, प्राइस बताईए, लोएस प्राइस पे, पंदरा रुपय वाली पतंग है, और पंदरा चौदा से शुरुआत है, चौदा वाला आर्टिकल भी आपका बहुत बढ़िया था, जो सबसे पहले आपने काली पतंग दिखाई थी, जल अरफी पतंग है काफी समय लिया हमने है, लेकिन आप मैं ने कोशिश करूँगा, जी बताईए, जितनी भी पतंगे है मेकर मेरट के जितने टॉप मेकर हैं नौशाद हैं जी और हमें यह भी पता है कोलकाता की भी पतंगे मिलती हैं आपके पतंगे पतंगे दिखाऊंगा आज मेरा कम प्राइस का ब्लॉग था और सबसे अच्छा खुशी हुई कि हमारा ब्लॉग नहीं था टिंकु भाई ने खुद से जो है सिफ कम प्राइस की पतंगे और कम प्राइस के मांजे थांक्यू सो मार टिंकु भाई